नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel Apprenticeship India Adda में। दोस्तों, R R C West Central Railway Jabalpur zone की तरफ से I T I pass candidate के लिए अप्रेंटिसशिप का फॉर्म फिलअप किया जा रहा है दोस्तों, जिसका फॉर्म काफ़ी समय से स्टार्ट हो चुका है, जिसका लास्ट डेट अभी आज नज़दीक आ चुका है, जिसका करीबन बता सकते हैं दस दिन शेष बाकी है। तो अगर आप अभी तक अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं रेलवे से तो आपके लिए ग्रेट अपॉर्चुनिटी है, आप यहां से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसी के बारे में पूरा डिटेल वाइज डिस्कस करने वाले हैं। Eligibility condition, application process, selection process क्या क्या रखने रखा गया गाइस। अगर आप अभी तक अप्रेंटिसशिप नहीं किए हैं तो आपके लिए ग्रेट अपॉर्चुनिटी है, आप यहाँ से अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं। और यहाँ पर जो अभी अप्रेंटिसशिप करता है रेलवे से, उसको आरआरसी ग्रुप डी की भर्ती में यानी लेवल वन पोस्ट पर बहुत सारा बेनिफिट देखने को मिलता है। जैसे आपको वहाँ पर पीटी में छूट मिलता है, यानी आपको कोई भी फिजिकल नहीं देना होता है। और यहाँ पर जो भी आपकी मेरिट बनती है उसमें भी one by third N C V T का वेटेज दिया जाता है, जो आप अप्रेंटिसशिप करने के बाद जब सर्टिफिकेट पाते हैं। और सी बी टी का आपका टू बाई थर्ड किया जाता है। उसके बाद आपकी फाइनल मेरिट तैयार की जाती है, दोनों जोड़ने के बाद आपकी फाइनल मेरिट तैयार किया जाता है। और आपके लिए यानी ट्वेंटी परसेंट का रिजर्वेशन दिया जाता है लेवल वन पोस्ट पर, यानी ट्वेंटी परसेंट की आपकी कोटा होती है लेवल वन की जो पोस्ट निकलती है उसमें टोटल वैकेंसी का। तो इस इसी के बारे में पूरा डिटेल वाइज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इससे पहले अगर आप अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देख रहे हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। दोस्तों आप देख सकते हैं ये West Central Railway Jabalpur zone की Official Website है। जैसे आप R R C W C R zone की Official Website पर आएंगे तो आपको यहीं पर ही इंगेजमेंट ऑफ एक्ट अप्रेंटिस दो हज़ार तेईस चौबीस का सेशन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर देखेंगे ये नोटिफिकेशन चौदह बारह दो हज़ार तेईस के डेट में पब्लिश किया गया था और इसका फॉर्म स्टार्टिंग डेट जो यहाँ पर पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस से स्टार्ट हो गया था, जिसका लास्ट डेट आगे हम डिस्कस करने वाले हैं कितना है। यहाँ से क्लिक करके आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक करेंगे तो आपको एक दूसरे पेज पर रीडायरेक्ट कर देगा, वहाँ से आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। मैंने क्लिक कर दिया और यहाँ पर देख सकते हैं ये दूसरा पेज ओपन हो गया, आर आर सी यानी railway recruitment cell, West Central Railway Jabalpur, government of India, ministry of railway है। यहाँ पर देख सकते हैं आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से भी आपको हिंदी और इंग्लिश में नोटिफिकेशन डाउनलोड करने को मिल जाएगा। और यहाँ से क्लिक रजिस्ट्रेशन, न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, यहाँ से आप लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करेंगे तो रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपका पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको ट्रेड सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा, I T I trade आप किस ट्रेड में किए हैं वो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको ट्रेड यहाँ पर दिखाई देने लगेगा। यहाँ पर देख सकते हैं लगभग यहाँ पर टोटल जो ट्रेड के बारे में बात करें तो यहाँ पर छियालीस ट्रेड टोटल यहाँ पर है। तो अगर आपका ट्रेड है तो आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि रेलवे में अप्रेंटिसशिप करने से आपको बहुत सारा बेनिफिट मिलता है। इसके बारे में मैंने आपको डिस्कस कर दी कर दिया है कि आपकी जो भी बेनिफिट, आपको पीटी कुछ नहीं देना होता है, पीटी पूरा जो होता है माफ़ होता है, फिजिकल नहीं देना होता है। आपकी ट्वेंटी परसेंट का रिजर्वेशन होता है, आप जानते भी हैं लेवल वन की पोस्ट पर, यानी आप ग्रुप सी कह सकते हैं। इसके बाद आप लोगों का जो सी एन सी वी टी का सर्टिफिकेट होता है उसका वन बाई थर्ड का वेटेज दिया जाता है, जो एन सी वी टी सर्टिफिकेट मिलता है आप लोगों का। प्लस आपकी जो सी बी टी एग्जाम देंगे आप ग्रुप डी का यानी लेवल वन का, उसमें आपका सी बी टी का टू बाई थर्ड करके फाइनल मेरिट तैयार किया जाता है। ये सब आपको बेनिफिट देखने को मिलता है। तो यहाँ से मैंने डिटेल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया है। ये रही आपकी डिटेल नोटिफिकेशन इंग्लिश वर्जन में, आप यहाँ पर देख सकते हैं, और इसका हिंदी वर्जन भी आपको यहाँ पर ये आपका हिंदी वाला वर्जन है जो यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये पूरा डिटेल यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो हम आपको इंग्लिश वाले नोटिफिकेशन को पर डिस्कस करते हैं, क्या इसमें डिटेल दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं जो आपकी यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन जो स्टार्ट हुआ है उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है कि ऑनलाइन आपकी जो स्टार्टिंग डेट पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस से स्टार्ट हुआ है, जिसका लास्ट डेट चौदह एक दो हज़ार चौबीस रखा गया है, जिसमें लगभग दस दिन अभी शेष बाकी हैं। अगर आप अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किए हैं तो फॉर्म अप्लाई कर लीजिएगा। टोटल वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर तीन हज़ार पंद्रह पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई है। एक्ट अप्रेंटिस आपकी उन्नीस सौ इकसठ एक्ट के तहत होने वाली है और इसमें आपको अलग अलग डिवीजन वाइज यहाँ पर वैकेंसी देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ पर देखेंगे जबलपुर डिवीजन में कितनी वैकेंसी है, यहाँ पर बताया गया जबलपुर में टोटल वैकेंसी यहाँ पर ग्यारह सौ चौंसठ वैकेंसी है। और भोपाल डिवीजन में आप यहाँ पर देख सकते हैं छः सौ तीन वैकेंसी है और यहाँ पर कोटा डिवीजन में आठ सौ तिरपन वैकेंसी टोटल है। और यहाँ पर जो आपकी ये कोच फैक्ट्री जबल भोपाल की है वहाँ पर देख सकते हैं इसमें एक सौ सत्तर पोस्ट है और यहाँ वर्कशॉप कोटा में एक सौ छियानवे पोस्ट है और जबलपुर हेडक्वार्टर में यहाँ पर उनतीस पोस्ट है। टोटल वैकेंसी तीन हज़ार पंद्रह है। ये यहाँ पर वैकेंसी दिया गया है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं एलिजिबिलिटी कंडीशन के बारे में यहाँ पर मेंशन किया गया है कि आपकी एज चौदह बारह दो हज़ार तेईस यानी फॉर्म स्टार्टिंग डेट पर एज की गणना की जाएगी, जिसमें आपकी पंद्रह ईयर से आपका एज होना चाहिए और अधिकतम आपकी एज चौबीस ईयर होना चाहिए, जिसमें आपको एज की गणना नोटिफिकेशन स्टार्ट जिस दिन पब्लिश हुआ है यानी स्टार्ट फॉर्म स्टार्टिंग डेट पर ही आपकी एज की गणना की जाएगी। और S C S T candidate को फाइव ईयर और ओ बी सी कैंडिडेट को यहाँ पर थ्री ईयर का एज रिलैक्सेशन मिलेगा और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर टेन ईयर अपर अपर एज लिमिट जो यहाँ पर रखी गई है वो यहाँ पर टेन ईयर जो अनरिजर्व कैंडिडेट है उनको दिया गया और एस सी एस टी को पंद्रह ईयर का और ओ बी सी को तेरह ईयर का यहाँ पर एज रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा। तो आपको इस तरीके से आपको यहाँ पर एज रिलैक्सेशन दिया गया है। बात करें एलिजिबिलिटी कंडीशन की, क्वालिफिकेशन के बारे में जो रखा गया है वो यहाँ पर आपके पास दसवीं पास होना चाहिए टेन प्लस टू सिस्टम के रिगार्डिंग, और उसमें मिनिमम पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए आपके हाई स्कूल में, और आपके पास नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट होना चाहिए एन सी वी टी अथवा एस सी वी टी से, तो आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर पी डब्ल्यू डी के लिए यहाँ पर मेंशन किया गया इस इस कंडीशन में आपकी पी डब्ल्यू डी की जो एलिजिबिलिटी है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एल डी कैटेगरी में और we I category में ये दिया है, आप इसको देख लीजिएगा, और एच आई कैटेगरी में है तो आप यहाँ पर मेंशन किया गया। इसके बाद आप आगे देखेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में बताया गया है, तो आपका सिलेक्शन प्रोसीजर जो होने वाला है वो मेरिट के आधार पर होने वाला है, जो यहाँ पर मेंशन किया गया है, जो कि आपकी हाई स्कूल प्लस आपकी जो I T I है दोनों को जोड़ के एवरेज परसेंटेज निकाला है, यानी पचास परसेंट इधर पचास परसेंट इधर, दोनों को मिला के दो से भाग देंगे, जो भी एवरेज परसेंटेज आएगा, यानी कह सकते हैं यहाँ पर दोनों को जोड़ने के बाद ही एवरेज परसेंटेज निकाला जाएगा। इसमें ये क्लियर नहीं कि जी जो पचास परसेंट इधर से, ये सब क्लियर नहीं है। बहुत सारे वैकेंसी में यहाँ पर पचास परसेंट वाला होता है, पचास परसेंट हाई स्कूल से पचास परसेंट, यहाँ पर दोनों का एवरेज किया जाएगा। अगर आपका यहाँ पर हाई स्कूल में अगर आपके पचास हैं और यहाँ पर अगर आपके भी पचास परसेंट से ज़्यादा है या कुछ भी है तो आपकी एवरेज परसेंटेज लिया जाएगा। टोटली कह सकते हैं यहाँ पर एवरेज परसेंटेज ही निकाला जाता है जो भी होगा। इसके बाद आप लोगों को ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में इन्होंने बताया कि जो जन ऑल कैंडिडेट के लिए एक्सपेक्टेड जो यहाँ पर रखा गया है वो यहाँ पर सौ रुपया आपकी एप्लीकेशन फ़ीस है, छत्तीस रुपया प्रोसेसिंग फ़ीस है, टोटल एक सौ छत्तीस रुपया आपको यहाँ पर देना है जो ऑल कैंडिडेट हैं। या और एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी और महिला कैंडिडेट वोमेन कैंडिडेट के लिए यहाँ पर छत्तीस रुपया ओनली प्रोसेसिंग फ़ीस देना है, बाकी कोई फीस नहीं देनी है, बस यहाँ पर मेंशन किया गया है। इसके बाद आपको फॉर्म कैसे अप्लाई करना है पूरा डिटेल वाइज यहाँ पर मेंशन किया है, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है, आप वहाँ से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है तो बेझिझक कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा, टोटली आपकी हेल्प एंड रिप्लाई की जाएगी।
और यहाँ पर एक चीज़ और आपको यहाँ पर बता दूँ कि आपको मेडिकल सर्टिफिकेट भी बनवाना होगा। जब आपकी सिलेक्शन हो जाएगी तो वो यहाँ पर नीचे प्रोफार्मा दिया है, वो प्रोफार्मे के आधार पर आपको बनाना होगा, उसको भी दिखाएंगे। और यहाँ पर डिटेल वाइज वैकेंसी का चार्ट दिया गया है कि कहाँ पर किस पोस्ट की कितनी, कौन से ट्रेड की कितनी वैकेंसी है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर जो चार्ट है वो यहाँ पर भोपाल डिवीज़न में एसी मैकेनिक का यहाँ पर टोटल वैकेंसी है सौ दस है। और यहाँ पर टोटल जबलपुर डिवीज़न में apprentice food production category career में यहाँ पर देख सकते हैं कुकिंग वाला जो होता है वो यहाँ पर मेंशन किया गया है। यहाँ पर कुक कैरी के लिए यहाँ पर दिया गया है, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर दस पोस्ट है। इसी तरीके से अलग अलग कैटेगरी के लिए यहाँ पर फूड प्रोडक्शन जबलपुर में देख सकते हैं, फूड प्रोडक्शन जनरल के लिए यहाँ पर पाँच पोस्ट है। तो इस तरीके से आप लोगों को अलग अलग ट्रेड वाइज यहाँ पर पोस्ट दिए गए हैं, तो आप इसको इस चार्ट के अनुसार आप देख लीजिएगा। लगभग छियालीस से ज़्यादा पोस्ट की यहाँ पर वैकेंसी है, तो आप अगर एलिजिबल हैं तो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। आपको यहाँ पर बहुत सारा बेनिफिट मिल मिलता है। अगर आपका ड्रीम है रेलवे में सरकारी नौकरी करने के लिए तो आप यहाँ से फॉर्म ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं ये फॉर्मेट दिया गया है एस सी एस टी का, सेंट्रल गवर्नमेंट का जाति कास्ट सर्टिफिकेट है। अगर आपको रिजर्वेशन लेना है तो इस फॉर्मेट में आपको कास्ट सर्टिफिकेट बनवाना है। यहाँ पर ओ बी सी का यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट का फॉर्मेट दिया गया है एनेक्सर सी में, तो इस फॉर्मेट में आपका होना चाहिए जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या कमिश्नर द्वारा इशू होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर सेल्फ डिक्लेरेशन है ओ बी सी कैंडिडेट के लिए, जब आपका सिलेक्शन होगा इस फॉर्मेट में भर के आपको डिक्लेरेशन देना होगा। इसके बाद आप लोग का यहाँ पर जो ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट है उनके लिए यहाँ पर इस फॉर्मेट में आपकी ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट होना चाहिए जो यहाँ पर मेंशन किया गया है। और यहाँ पर मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट के लिए बताया गया जो एनेक्सर एफ में यहाँ पर मेंशन किया गया है। इस फॉर्मेट को आपको प्रिंट आउट निकाल के उस सेंट्रल गवर्नमेंट अथवा स्टेट गवर्नमेंट के हॉस्पिटल से जो इसको बनवा के लेके जाना पड़ेगा। ये और ये आपकी पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट की है, यहाँ पर देख सकते हैं इनको ये फॉर्मेट में बनवा के लेके जाना है, जो जो भी पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पर दिया गया है। और मेडिकल जो पी डब्ल्यू डी का आ, है वो यहाँ पर दिया गया है एनेक्सर एच में, इस फॉर्मेट में भी आप लोगों को बनवा कर लेके जाना है। और यहाँ पर पूरा डिटेल में दिया गया है, दो पेज में है, दोनों पेज को लेके जाना होगा। फिर भी डाउट, कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा, टोटली आपकी हेल्प एंड रिप्लाई की जाएगी। और इसका पी डी एफ भी आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दिया है, आप वहां से भी टेलीग्राम से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद, कीप एंड टच।